Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel Friends, कुछ बच्चों का कमेंट आया था कि सर परसेंटेज पढ़ा दीजे तो आज हम एक नए टॉपिक के उपर डिसकस करेंगे और उस टॉपिक का नाम है परसेंटेज यानि प्रतिसत जिसको हिंदी में कहते हैं तो सबसे पहले देखें प्रतिसत है क्या चीज प्रतिसत होता क्या है इसका अर्थ क्या होता है तो सबसे पहली ये समझते हैं प्रतिसत का जो अर्थ होता है ये होता है प्रति सौ यानि जो हमारा होता प्रतिसत का अर्थ होता है प्रति 100 या इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं ये प्रति और ये 100 हो जाता है हमारा प्रति से या इसका दूसरा जो नाम इसको कर सकते हैं प्रतिसव तो हो गया एक तरह दूसरा इसका नाम होताब प्रतिसयकड़ा बोलते हैं जो देशी लेंगेज होता है एक तरह लोकल लेंगेज बोलते हैं जिसको प्रतिसयकड़ा बोलते हैं इसको प्रतिसयकड़ा और इसको जो अगर परसेंटेज को डिनोट करते हैं जैसे माल जाया कि पूरा का पूरा ये 100 है लेकिन ये जो उपर अंक 1 दिया है ये 100 में एक यानि एक हिस्सा ये चुकि अगर ये पूरा 100 हिस्सा है तो 100 हिस्से में ये एक हिस्सा आपका मतलब ये एक हिस्सा होता है या एक हिस्सा कहलाता है ये ठीक है फ्रेंड्स अब आपको समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स प्रतिसत का चार्ट हम देखते हैं सबसे पहले जो है प्रतिसत का चार्ट देखेंगे प्रतिसत में चार्ट क्या होता है आपको यह से दिखी। सबसे पहले यहां पर देख प्रतिसत का चार्ड जैसे कि हम आपको बतah दें कि जो हमारा पहला वीडियो आपको हए प्रतिसत चार्ड के उपर ही रहेगा दूसरा अगर हमको परसिंटेज कैसे निकालना है अंको का दिया रहेगा वो हम बताएंगे आपको तो सबसे पहले आप प्रतिसत चार्ड देखिए क्या है जैसे आपको कह दिया जाए कि एक मतलब ये one होता फ्रेंड्स हमारा ये मान लिजे one दे दिया है one ये जो होता एक हमारे ये hundred परतिसत के बरावर होता अगर हम आपसे कहें कि one upon two कितने के बरावर होता है तो आप सीधे क्या करेंगे जो one upon two जो होता है फ्रेंड्स वो हमारा होता है 50% के बरावर होता है अगर आपसे यही चीज़ one upon three कह दिया जाए जब इस 1 upon 3 जो होता हमारा 33 सही एक बटा 3 प्रतिशत के बरावर होता है या इसको और ज़्यादा अगर simplify करेंगे friends इसको और ज़्यादा अगर simplify करेंगे तो 33 सही 3.3 हो जाता है friends यह होता है friends अब आपसे कहा जाए कि 1 upon 4 का क्या होगा friends 1 upon 4 यह जो friends होगा यह हमारा होगा 25 प्रतिशत के बरावर होता 1 upon 5 कितने प्रतिशत के बरावर होगा तो 1 upon 5 जो होगा friends 20 प्रतिशत के बरावर होगा अगर आपसे कहा जाए 1 upon 6 यह कितने प्रतिशत के बरावर होगा friends तो 1 upon 6 जो हमारा होगा friends 16 सही authorities 16 सही 2 बटा 3 प्रत्सित के बरावर होता लेकिन friends सबसे जरूरी यहाँ पर है कि यहाँ पर या इसको हम कर सकते हैं 16 सही 6.66 प्रत्सित के बरावर भी यह होता है 1 अपां 7 की बात करते है 1 अपां 7 जो होता है friends हमारा 14 सही 2 बटा 7 प्रतिशत के बरावर होता है या इसको अगर और ज़्यादा simplify करेंगे यहाँ पर यह होगा 14.28 प्रतिशत के बरावर होगा अब बात करते हैं 1 अपान 8 की बात करते हैं तो 1 अपान 8 जो होगा फ्रेंड हमारा इसको क्या करेंगे 12 सही 1 बटा 2 प्रतिशत के बरावर होता है और इसको और ज़्यादा अगर simplify करेंगे तो यह होता हमारा 12.5 प्रतिशत के बरावर होता फ्रेंड साड़े 12 प्रतिशत होता है फ्रेंड 1 अपान 9 की बात करते हैं फ्रेंड होता है और ज़्यादा अगर इसको simplify करेंगे तो यहाँ पे 11.11 प्रतिसत के बरावर ही होता है अब फ्रेंड्स 1 अपान 10 की बात करते हैं यह कितने प्रतिसत के बरावर होगा तो यह हमारा 10 प्रतिसत के बरावर होता फ्रेंड्स 1 अपान 11 की बात करते हैं फ्रेंड्स तो 1 अपान 11 जो होता हमारा 9 सही एक बटा 11 यानि की इतने प्रतिसत अगर इसको और ज़्यादा simplify करेंगे तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं 9.09 प्रतिसत चुकि यह जितने भी है अभी यह 16.66 9.0 14.28 यह सारे decimal में है और यह सारे जो है फ्रेक्शन में हमारा जो प्रतिसत है परसेंटेज है फ्रेंड्स अब बात करते हैं एक बटा 12 की एक बटा 12 को हम क्या कर सकते है फ्रेंड्स तो 12.98 चानवे 12.98 चानवे वन अपान सोरी एट सही एक बटा तीन आएगा प्रतिसत अगर इसको और ज्यादा सिंप्लिफाई किया जाएगा तो यह हो जाएगा 8.33 प्रतिसत के बरावर हो जाएगा फ्रेंड्स अब बात करते हैं एक बटा 13 की तो एक बटा 13 जो होता हमारा फ्रेंड्स 7 9 बटे 13 के प्रतिसत के बरावर अगर इसको और जारदा simplify करेंगे तो इसको जारदा simplify करने के जरूरत ही नहीं जारा हम उसी चीज को simplify कर सकते हैं जो exam के टाइम पर आता है 1 upon 14 इसको क्या लिख सकते हैं 7 सही 1 बटा 7 प्रतिसत अब यहाँ पर देखे फ्रेंड एक बटा पंदर है इसको क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं छह सही दो बटा तीन प्रतिशत के बरावर लिख सकते हैं या कभी-कभी प्रसंद में यह देदेता है इस तरह का देदेगा 6.66 प्रतिशत देदेता है चुकि यह सब अभी जो हम पर देखे इसका बहुत ही जादे यूज आगे आएगा क्योंकि इसी से हम परसेंटेज जो है बहुत इजी तरह का है मतलब कुछी सेकेंड में निकाल सक कितना भी बढ़िया परसंद दिया हो कितना भी जादा अगर नंबर दिया परसंद आगा अगर यह सब चीज अगर हमको नहीं मालूम रहेगा परसंद इसलिए प्यारे बच्चों में आपसे यही कहूंगा कि आप एग़र परसंद चार्ट एक से दो बार तीन बार अगर आ बेसिक इसलिए आपको बता रहे हैं यह साथ आपको पता भी होगा फ्रेंड तो इससे ज़्यादा आपको यह कहूंगा कि आप पहली जो है आप बेसिक को अपना मजबूत करिए और फिर देखिए परसेंटेज का जितने भी क्वेस्टेंस हैं कितना अराम से आपका आपसे ही बनेगा फ्रेंड एक बटा 16 की बात करते हैं तो एक बटा 16 को हम लिख सकते हैं 6 सही एक बटा 4 प्रतिसद अगर इसको और ज्यादा सिंप्लिफाइ करेंगा फ्रेंड तो यहाँ पे आजाएगा 2.16 का चानवे सोरी सोरी यहाँ 6.25 आएगा प्रतिसद आएगा एक बटा 17 को क्या लिख सकते हैं यह जो होगा हमारा एक बटा 17 पांच सही 15 बटे 17 के बरावर हमने इसको लिख सकते हैं और यहाँ पे अगर इसको और ज्यादा सिंप्लिफाइ करेंगे फ्रेंड तो 5.88 प्रतिसद के बरावर आएगा अब बात करते हैं फ्रेंड 1 अपान 18 यानि 18 की बात करेंड यहां देखी यह कितने के बरावर होगा तो 5 सही 5 बटा 9 प्रतिसद के बरावर होगा अगर इसको और ज्यादा सिंप्लिफाइ करेंगे फ्रेंड तो यहां पे जो होगा आपका प्रतिसद के बरावर होगा और अब करते हैं एक बटा 20 का यह हमारा जो होगा यह 5 प्रतिसद के बरावर हो जाएगा और फ्रेंड्स आपसे और कहूं तो 20 तक यह परसेंटेज होगा हमारा आप चाहे तो 30 तक परसेंटेज को आपने खुषसे भी बना सकते हैं कीज की बात करते हैं तो यह हो जाएगा आपका चार सही चार सही चार बटा साथ परसेंट के बरावर हो जाएगा अब बात करते हैं एक बटा बाइस की यह हमारा होगा यह हमारा हो जाएगा चार सही चार बटा 11 प्रतिसत के बरावर हो जाएगा अब बात करते हैं 1 बटा 24 की 1 बटा 24 को हम लिख सकते हैं फ्रेंज 4 सही 1 बटा 6 प्रतिसत के बरावर कर सकते हैं या इसको और ज्यादा सिंप्रिफाइ करेंगे फ्रेंज तो decimal में तो यहां पर आ जाएगा आपका 4.16 जो decimal देता है आप दोनों चीजों को ध्यान रखिए और यह चीज रटने की जरूरत नहीं याँकि इसको में आप एक से दो बार जब खुड़ से बनाएंगे खुड़ से पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में ये चीज सेट हो जाएगी जैसे जैसे आप question के उपर अपना question के उपर practice करेंगे वैसे आपका ये जो है command प्रसन के उपर बनता ही जाएगा और आपको बहुत ही अच्छी फिल महसूस होगी question के उपर जैसे जैसे command बनेगा वैसे वैसे आप percentage के question को बहुत आसानी के तरीक आसानी से इस percentage के जितने भी सवाल है friends उसको बनाते जाएगे friends 1 upon 25 की बात करते है 1 upon 25 की तरीक बरावर होगा ये तो 25 चौक का 100 यानि 4% के बरावर हो जाएगा आपका ये अब बात करते है friends 1 upon 30 की ये जो होगा friends ये जो होगा 3 सही एक बटा 3 प्रतिस्यत के बरावर अगर इसको और ज़्यादा simplify किया जाएगा तो यहाँ पे आपका आएगा 3.333 1 upon 40 की बात करते है friends तो ये हो जाएगा आपका 1 upon 40 दो सही एक बटा 2 प्रतिस्यत हो जाएगा और इसको और ज़्यादा अगर simplify करेंग डेसिमिल में तो 2.5 प्रतिस्यत के बरावर हो जाएगा तीन बटा 8 अगर आपको दिया हो इस तरह हो तो इसका जो percentage होगा friends इसका जो percentage होगा ये होगा आपका 37 सही एक बटा 2 प्रतिस्यत के बरावर हो जाएगा पांच बटा 8 अगर आगया हो एक जाम है जैसे पांच बटा 8 को हम क्या लिख सकते हैं पांच बटा 8 को हम लिख सकते हैं 62 सही यहां पर क्या होगा 62 सही एक बटा 2 प्रतिस्यत लिख सकते हैं अब फ्रेंड्स अगर आपसे यह कहें जैसे क्वेश्चन में दे दे 83 सही एक बटा 3 प्रतिस्यत अब आपको यह चीज़े पता नहीं फ्रेंड्स तो आप क्या लिख सकते हैं 53 सही एक बटा 3 को हम लिख सकते हैं पांच बटा 6 के बरावर कर सकते हैं उसी तरह फ्रेंड्स आपसे अगर दे दिया जाए क्वेश्चन में दे दिया 57 सही एक बटा 7 प्रतिस्यत अगर इस तरह का आया हुआ है प्रतिस्यत दे रखा है तो यह जो होता हमारा 4 बटा 7 के बरावर होता फ्रेंड्स उसी तरह आपसे कहें कि अगर 703 बटा 7 प्रतिसत अगर आपको दे रखा प्रसंद में तो ये किसके बरावर होगा फ्रेंड तो ये होता हमारा 5 बटा 7 के बरावर होगा चुँकि फ्रेंड ये सब चीजे अभी जो हम बता रहेंगे 83 सही बटा 3 ये 5 बटा 6 कैसे आया इसके उपर हम आगे जो हम next वीडियो में discuss करेंगे कि हमारा ये कैसे कैसे percentage निकल के आया हुआ है क्योंकि अभी तो हमें एक तरह आपको चार्ट बता रहे हैं और चार्ट आप इबार देखे रहेंगे तो आपको जल्दी से जल्दी समझ में आ जाएगा अगर आपसे कहा दिए 5 बटा 9 5 बटा 9 किस के बरावर है तो आप क्या करेंगे इसका जो percentage निकालेंगे तो 55 सही 5 बटा 9 प्रतिशत के ये बरावर होगा हमारा फ्रेंड उसी तरह फ्रेंड एक बटा पांच सोर एक बटा पचास ये आपको हर किसी को पता होगा ये हमारा होता है दो परसेंट के बरावर होता है तो बच्चे ये तो अभी हमारा percentage का चार्ट था और अब हम इस पे जो अगला वीडियो बनाएंगे फ्रेंड या अगला next topic पर बात करेंगे इसी percentage के उपर ही बात करेंगे फ्रेंड और उसमें आपको बताएंगे कि जो percentage का ये सब यहां से जैसे मालीजी ये कैसे आया ये संतान से ये बटा साथ कैसे आया पांच बटे साथ को हम easily कैसे लिग सकते हैं फ्रेंड तो ओ सब चीजे हम next वीडियो में आपसे discuss करेंगे फ्रेंड तब तक के लिए आप इस वीडियो को एक से दो बार इसको देखिएगा और बहु वाचिंग फार वीडियो धन्यवाद दो